बल्द हर्चिगेनी मेरा बॉड़ हर्चिगेनी कुरॉंच परवत के बिल्कुल सामने आ चुके हैं आप देख सकते हैं में में सीधे पानी आ रहा है इस नमक को देखे आज पता नहीं था कि लाट में हमारा ट्रेक इतना भागम भाग वाला होगा हेलो स्तो नमस्कार मैं हूप प्रमोध रावात और फिर आप सभी का स्वागत करता हूँ एक और नई वीडियो में सांदार व्लोग के साथ और उस समय ने कल आपको बोला था कि हम उस चोटी फे फते करने वाले हैं आज तो अभी हम वहीं जा रहे हैं और आपका इंतजार भी है हमाराज वह बलकुल जंगल के रास्ते होने वाला है तो बहुत जादा एंज्वय हम करने वाले हैं के साथ बने रहे और इंज्वय खरते रहे हेलो आआई तो इतने लोग हम आ रहे हैं और हमारे पार सामान नहीं है बस 15-20 यहाँ पर माल्टे हैं यहाँ पर देख सकते हैं दोनों थेलों में और उसके साथ घर का पिसा हुआ सुन्दर नमक है तो चलो आज का ट्रैक शुरू करते हैं यहीं से और चलिए एंकित भाई हमें लीड कीजिए आज तो चलिए शुरू कीजिए ट्रैक चलिए मेरे सै तो थोड़ा पीछे-पीछे हमारी चल ली है और यहाँ पर आप देखिए जोली मास्टर भी थक गए हैं क्योंकि आप देख सकते हैं इस थैली में हैं माल्टे हैं ककड़ी है जो कि हम उपर चूटी पर पहुंचने के बाद खाएंगे जो आज हमारी टीम को लीड कर रहे है अंकित भाई वो सबसे पहले ठक रहे हैं तो ऐसे लीडर के लिए क्या कहना चाहेंगे आप कुछ ना तो यहाँ पर अंकिय सिंग का इनके अंदर भाई है कि अगर मैं कुछ बोलूँगा तो अंकिय सिंग हमें यही न छोड़ देंगे तो बस आपको जादा बोर नहीं करें आनके बगभग करके मैं आपको यहां से कुछ दिखाने के लिए यहां पर रुखा हूँ तो आप यहां से देख सकते हैं हमारे गाउं का लिए यहां से कुछ ऐसा दिखता है hem अज़र नहीं में आ यहां से आपको सामने केदार घाटी का भीव थोड़ा आपको दिखाने की कोसिस करूँगा यह देखिए तो केदार घाटी में इतनी जादा धुंद है कि वहाँ पर भी कुछ के लिए नजर नहीं आ रहा है लेकिन उपर आप देखिए हिमालय पर कितने सारे बादल आ चुके हैं तो आसंका है कि अगर ऐसे भी बादल और बढ़ते जाएंगे तो बारिस भी हो सकती है और अगर मैं यहां पर आपको दिखाओं तो यह है करॉंच परवत जो कि यहां से उतना के लिए नहीं नजर आ रहा है क्योंकि आप देख सकते हैं यहां पर भी बड़ा चीड का प बहुत जल्द हम उन चोटियों पर भी चड़ने वाले हैं तो इसलिए कहते हैं अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो बोल चैनल को सब्सक्राइब करें सर्मानो यार तो अभी थोड़ा मैं अनुस्का का वेट करता हूं क्योंकि वह बैलों के साथ है तो बैल इतनी जल्दी जल्दी नहीं चल पा रहे होंगे तो यह लोग तो चल ले हैं दीरे दीरे लेकिन मैं उसका इंतजार करता हूं उसके बाद आगे बढ़ते हैं फिर सकते हैं उसके बैल अभी छोटे-छोटे हैं तो वह अभी चल नहीं पा रहे हैं और आप यहां पर देख सकते हैं मैं अभी अपने बैलों को ले के आया हूं लेकिन हमारे जो हीरा मोती है ना वह बहुत ज्यादा एक्स्पिरेंस है उनको ऐसी पहाड़ियों पर चलने का ले आप अपनी हसी मत रोकिए और इस हसी के साथ हम अपने ट्रैक को आगे कंटिन्यू करते हैं चलिए तब फिर तो अभी हूं मैं जंगल के बीचों बीच आप देख सकते हैं चारों साइड आपको सिरु पेड़ी ही नजर आएंगे और मैं यहां पर हूं सिर्फ अनुस्का के बीचे हैं यहां पर और जो हमारे होर बाई बंदू थे छोटे-छोटे वह आगे चले गई हैं और कहां वह पहुंचे हूंगे वह पता नहीं है लेकिन आप यहां पर देख सकते हैं जहां मैं आगे बढ़ रहा हूं तो सिर्फ जाडियों पर मकडी के जा लई हैं आप जंगल में सभी परकार के जानवर होते हैं, बालू होता है, तेंद्वा होता है, तो जितने भी बड़े जानवर हैं, तो सभी हमारे जंगलों में पाई जाते हैं, तो थोड़ा डर भी है, मुझे अपना डर नहीं है उतना जितना अपने छोटे भाई बेहनों का है, क्योंकि वो मेरे भृष से यहां तक आये हैं, सबसे पहले उनको सभी सलामत चोटी पे पहुंचाना है, और उसके वाद सभी सलामत उनको घर भी पहुंचाना है, यह मेरी जिम्मेदारी है आज की, तो अभी आगे बढ़ते हैं, क्योंकि वो ऊपर चले गए हैं, कहां पहुंचे मेरे क कुछ पता नहीं है, क्योंकि मैं उसका के साथ अभी पीछे पीछे चलना हूँ, क्योंकि उसको भी अकेला नहीं छोड़ सकता बैलों के साथ, तो सबको मुझे साथ लेके चलना है, आज पहला तो यही है मेरे लिए चैलेंज, तब जाके चोटी पे पोष्णा चैलेंज आपको दिखाने की कोसिस करूँ, तो आप यहां पर देख सकते हैं, चारों साइड आपको सिर्फ यहां पर पहाड़िया ही नजर आएगी, और यहां आज के लिए नहीं नजर आ रहा है हमारी सायद किसमती खराफ होगी, क्योंकि आज धुंद फैल लखी है, किस बात से मु आप देख सकते हैं, मेरे हाथ के जश्ट सामने ही करौँच परवत है, तो इतनी हाइट पे अभी हम आ चुके हैं, और अभी हम उस हाइट पे नहीं पहुँचे हैं, जो मैंने आपको नीचे से दिखाई थी, अभी हम जो चोटी है, उसकी लोवर साइड पे पहुँचे हैं लेकिन सामने जो मेन रिच है, वहाँ पर हम जाने की कोशिस करेंगे, और वहाँ पर देखेंगे, वहाँ पर क्या-क्या है, और यहाँ पर आप देखिए, सारे यहाँ पर ठक चुके हैं, और यहाँ पर माल्टे यहाँ पर अंकी सिंग, जो हमें लीड कर रहे थे, उन्होंन तो देखिए तो देखिए ऐसे होते हैं हमारे पहाड के बच्चे इतने घने जंगल से आ रहे हैं और इतनी हाइट पर डर का कोई भी उनके अंदर एक अंस भी नहीं है मुझे तो इनकी चिंता हो रही है लेकिन इनको तो अपनी चिंता ही नहीं तो चलो जो भी है आगे बताता रहूंगा आपसे बाते तो होती रहेगी और यहां पर आप देख सकते हैं सभी लोग माल्टे खा रहे हैं तो एक मैं भी निकाल देता हूँ क्योंकि मेरा गला सूख रहा है बहुत ही जादा है लियारे पहाड़ी पहमें जाना है वह पहाड़ी सामने है तो जब वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ पर आनन्द लेंगे माल्टों का तो अभी सिर्फ इसको खाते हैं और उसके बाद मिलते हैं आपको तो हमने अभी सभी लोगोंने माल्टे खा दिये हैं और यहां पर आप देख सकते हैं रोईद बुकर जी अभी भी खाई रहे हैं और रास्ते में भी ये खाते खाते आ रहे थे पता नहीं कितने माल्टे खाते हैं निवन्दो उनका पेट कभी भरता ही नहीं तो मैंने भी दो माल्टे खाई दिये हैं और थोड़ा जो गला सुग रहा था अब रहात है थोड़ी और बढ़ते हैं आगे कहां पर जहां पर जो में चोटी है जहां पर आज हमें जाना है लेकिन वहाँ पर जाने से पहले में जो आने वाली आगे जो हमारे track होने वाले हैं उनके बारे में थोड़ा आपको जानकारी देना चाहूँगा तो आप सामने देख सकते हैं वहाँ पर आपको एक चोटी नजर आ रही होगी तो उसका नाम क्या है नितिन वहाँ पर है ब्यल्ब की धार वहाँ पर बोलते हैं ब्यल्ब कोई अस हैं तो आपको सामने क्राउंज परवत के बगल में जो मुंडी टाइप की एक यह नजर आ रही होगे न यह वाली चोटी तो यह इस परवत पर भी हम जाने वाले हैं और इस चोटी का नाम है डाकुधार तो सायद वहाँ पर डाकु रहते हैं या क्या रहते हैं पहले जानक आगे बढ़ रहे हैं तो आप यहाँ पढ़ देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक दिवार नजर आ रही होगी जिसमें कि अभी रोई हिमानसु और गणेश जी चल रहे हैं तो इस दिवार के बारे में आपको बताऊँ यह पुराने जमाने के लोगों ने यह दिवार बना रहीए और इस दिवार का महत्वर ये है कि यहाँ पर दो छेत्रों को इस दिवार के माध्यम से बाटा गया है यह था आप और आपको यह डंड का शेत्र हे और यहाँ ही बात करहूं से पहले जो मेरे चोटे बाइब आ रहे हैं तो उनको बहुत जादा भूग लग गई है क्योंकि टाइम बहुत ही जादा हो चुका है और टाइम की बात कुरों तो अभी डेड़ बज रहे हैं दिन के और आप धूप देख सकते हैं कितनी तेज हो रही है तो सब का गला बार ब तड़ा गाओं है और सामने कुल बंडू पता नहीं क्या क्या गाओं है और एक चीज मैं यहां से आपको जूम करके दिखाओं तो यह देखिए तो यहां पर फलासी मंदिर है तुगनात महाराज का तो वहां पर भी मैं आपको बहुत जल्द लेके जाने वाला हूँ लेकि पहले भूग लग गई है तो यहां पर कड़ी काटी जा रही है यह देखिए तो कड़ी का आनंद लेते हैं और उसके बाद आपको फिर से मिलते हैं कड़ी काने के बार मजडा आगया दोस्तों कगड़ी खा के अभी कड़ी भी हमने खा लिया लेकिन नीतिन जी आप अब्ड कुछ कहना चाहता है उम करेंगे क्योंकि गरवालों के बहुत ज्यादा रहीerg T नीतिन जी बहुत जार्मीले हैं और वनले में को दिकत हो है तो मैं आपको बता दो क्या हो रहा है तो सीन कुछ ऐसा है कि मेरे फॉन प्यार है इनके घरवालों के बहुत ही ज़्यादा फॉन कि कहा गए दो बजने वाली है तुम अभी करनी आयए क्या प्रइसान हो रहे हैं तो जो आगे ट्रेक है यहां से आगे का जिस दिन भी अगले दिन इनकी छुटी रहेगी जब भी इनकी छुटी रहेगी सबसे पहले मैं यह वाला ट्रेक करूंगा और जो बात के ट्रेक मैं आपको बता है ब्यलबा धार वाले और जो डाकू धार वाले तो वह ट्रेक मैं बात मैं करूंग चलो तब आओ मेरे पीछे बीजे तो गाईज आप देख सकते हैं बैल मेरे कहीं भी नजर नहीं आ रहे हैं वो एक दम ऐसे भागे मुझे पता ही नहीं चला तो गाईज आप नीचे देख सकते हैं साइद उन्होंने तेंदवा देखा होगा तो इसलिए वो एक दम मेरे मुगों के सामने से इतने तेज भागे भाई साथ वो देखें नीचे बिल्कुल यहां से नजर भी नहीं आ रहे हैं क्या स्पीड में भाग रहे हैं और यह दर से पीचे से भी आ रहा हैं कहीं से पीचे से भजाग न मार दें भाई साथ वो भाई वड़ा स्पीड हमारे बैल तो नितिन सामने ला रहा है लेकिन अनुस्का के बुरे हाल हो चुके हैं क्योंकि उसका एक बैल ऐसा भागा कि कहीं नजर नहीं आ रहा है हाज पता ने था कि लाट में हमारा ट्रेक इतना भागम भाग वाला होगा पता निंदे कहाँ यह बैल जले गया है मुझे तो बड़ी दिक्कत होगी है क्योंकि उसका बैल छोटा भी है और तेंदुआ तेंदुआटेंदुआ अगर कहीं मिलेगा तो उसको उसका निवाला बना देगा हाँ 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 कहीं उसके गले की घंटी भी नहीं बज रही है तो काफी दिक्कत होने वाली है तो अब घंटियां सीधर नीचे सुनाई दे रही है वो सायद हमारे बैलों की हो सकती है और नुस्का का बैल तो गाया भी हो गया है तो नितिन बुल रहा है सायद उसको वहां उसकी घंटी सुनाई दे रही है तो चलो मैं भी चलता हूं और ठीकता हूं वहाँ पर बैल है अभी प्यान नहीं है लग भग चार किलोमेटर में अखेला भागा हूं तो बहुत ज्यादा पूरी हालत हो चुकी है और आप मेरी हालत देख सकते हैं मेरे पूरे मोहों पे जो जाले बोले थे नमखडी के वह लग चुके हैं तो उनको निकालता हूं और बैल सायद नितिन वा से चिला रहा है कि एक बैल नीचे फिल्ड में पहुँच चुका है तो सबसे पहले इन जालों को निकालता हूं तो गाईज आप यहां पर देख सकते हैं एक बैल के पीछे में कितना दूर भागा और एक बैल यह आवा रहा है हैं देख रहे हैं तो गाईज ऐसे जंगल में बैल खोने पर और अब बैल के ऐसे भागने पर मुझे एक गाना याद आ रहा है बल्द हर्चिगेनी मेरा बॉड हर्चिगेनी अब क्या कान था तो गाईज फाइनली हम पहुंच चुके हैं पंग्रुली स्टेडियम में अपने ट्रेक को कंप्लीट करने के बाद और आप देख सकते हैं कहा पर दिखाए थोड़ा वह देख सकता वह चोटी पर हम गए थे और उतनी दूर हम गए थे कि वहां से यह स्टेडियम भी हमको नजर नहीं आ रहा था और आपने कुछ दिर पहले देखा होगा रोईजी बोल लेते लास्ट में अला मैं भी खोबल तो इसको ध्यान से आप द लोग में तब तक के लिए जया हिंजे उत्राखन जया बारत बाई बाई वाई टाटा और कैमरा के पीछे मिश्यू और लव्यू वाले नितिन जी बाई बाई नितिन जी मिश्यू लव्यू